दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel education meet में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अंशों के प्रकार, मतलब दोस्तों टाइप्स ऑफ शेयर, शेयर के कौन-कौन से टाइप हैं और उनका क्या-क्या मतलब होता है, यही बातें दोस्तों आज के वीडियो में हम करने वाले हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कंपनी के इंट्रोडक्शन वीडियो में कि एक कंपनी की जो अंश पूंजी, टोटल जो कैपिटल होती है, अधिकृत पूंजी होती है, वो, वो अंश पूंजी दोस्तों विभिन्न अंशों द्वारा बटी हुई होती है। जैसे किसी कंपनी की पूंजी मान लीजिए हज़ार रुपये हैं, तो हज़ार हो सकता है दोस्तों वो हज़ार रुपये दस रुपये वाले अंशों में बटे हुए हो। तो ऐसे दोस्तों, ऐसे विभिन्न अंशों में दोस्तों एक कंपनी की पूंजी बटी हुई होती है। और दोस्तों इस अंश पूंजी पर स्वामित्व रखने वाले, मतलब जो इस अंश पूंजी के मालिक होते हैं, वो कंपनी के अंशदारी कहलाते हैं। दोस्तों कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा छियासी के अनुसार एक कंपनी दो प्रकार के अंशों को इश्यू कर सकती है, जिसमें दोस्तों पहला है इक्विटी शेयर, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं समता अंश, और दोस्तों दूसरा है प्रेफरेंस शेयर, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं अधिमान अंश। पहले शेयर को देखते हैं जिसका नाम है इक्विटी शेयर या फिर समता अंश। दोस्तों यदि कभी आपसे ये पूछा जाए कि कंपनी के असली मालिक कौन होते हैं, समता अंशदारी या अधिमान अंशदारी, मतलब जिनके पास इक्विटी शेयर है वो कंपनी के असली मालिक है, या जिनके पास प्रेफरेंस शेयर है वो कंपनी के असली मालिक है, या दोनों ही कंपनी के असली मालिक है, तो दोस्तों उसका जवाब होगा इक्विटी शेयर वाले व्यक्ति। दोस्तों ये अंशदारी, ये शेयर होल्डर्स कंपनी के असली स्वामी होते हैं। जब दोस्तों कंपनी अपने लाभ उसके शेयर होल्डर्स में बांटती है तो दोस्तों हम उसे डिविडेंड्स बोलते हैं, यानी जिसे लाभांश हिंदी में कहा जाता है। जी दोस्तों, तो दोस्तों इक्विटी शेयर होल्डर ऐसे होते हैं जिन्हें लाभांश की कोई गारंटी नहीं होती कि आपको मिलेगा या नहीं। यदि दोस्तों कंपनी में लाभ होता है तो सबसे पहले दोस्तों अधिमान अंश यानी प्रेफरेंस शेयर वालों को दिया जाएगा। यदि फिर उसके बाद कुछ बच जाता है तो फिर वो समता अंशधारकों में कंपनी बांट सकती है। लेकिन दोस्तों इसकी भी कोई परसेंटेज तय नहीं होती। हाँ भाई दस परसेंट डिविडेंड आपको हर साल मिलेगा कि पंद्रह परसेंट मिलेगा, ये दोस्तों कोई ज़रूरी नहीं है, इनको मतलब कोई गारंटी नहीं होती कि आपको इतना मिलेगा, इतनी दर से मिलेगा। दोस्तों इन अंशों के मामले में ऐसा कुछ भी नहीं है, मतलब कुछ बच जाएगा तो इन अंशों में बांट दिया जाएगा, नहीं तो जैसी आराम। इसके अलावा दोस्तों यदि कंपनी का मान लीजिए समापन हो गया तो जो इनकी पूंजी होती है उसका पुनर्भुगतान, मतलब जो पूंजी लगाई है वो भी इनको पूंजी पुनर्भुगतान पाने का भी इनको कोई अधिकार नहीं है पहले, वो भी दोस्तों पहले अधिमान अंशदारी यानी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को ही है। इसीलिए दोस्तों प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पूर्वाधिकार अंश भी कहा जाता है। मतलब पूर्वाधिकार मतलब पहले अधिकार, हर मामले में वो पहले अधिकारी होंगे।
दोस्तों, कंपनी का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है, मतलब संचालक मंडल जो होता है, वो इन्हीं अंशधारियों में से चुना जाता है, क्योंकि दोस्तों मालिक ही होते हैं, इसलिए दोस्तों इक्विटी शेयर होल्डर्स में से ही संचालक मंडल का निर्माण किया जाता है। दोस्तों, कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा पिचासी कहती है कि एक समतांश वो अंश है जो कि एक अधिमान अंश नहीं है, मतलब एक इक्विटी शेयर वो है जो एक प्रेफरेंस शेयर नहीं है। तो आइए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि एक प्रेफरेंस शेयर यानी पूर्वाधिकार अंश क्या है। दोस्तों, कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा पिचासी के अनुसार एक अधिमान अंश यानी पूर्वाधिकार अंशधारी वह होता है जो कि निम्न मामलों में पूर्वाधिकार पाते हैं, जिसमें दोस्तों पहला है कि लाभांश का भुगतान और दोस्तों दूसरा है पूंजी की वापसी। दोस्तों, लाभांश के भुगतान से मतलब है कि preference share holders equity share holder से पहले लाभांश पाने के अधिकारी होंगे। मतलब दोस्तों प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के लिए कंपनी की एक सर्टन रेट होती है, हाँ भाई इन्हें हर साल इतनी परसेंट दर से लाभांश दिया जाएगा ही, और वो भी समतांशों से पहले। इसके अलावा दोस्तों यदि बात की जाए पूंजी की वापसी, तो दोस्तों कंपनी के समापन की दशा में ये इक्विटी शेयर होल्डर से पहले इनको पूंजी का भुगतान किया जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात जाननी ज़रूरी है कि दोस्तों ये ज़रूरी नहीं यदि कंपनी को किसी साल लाभ नहीं हुआ तो इनको लाभांश मिलेगा ही, ये ज़रूरी नहीं है दोस्तों। हाँ बस इस मामले में ये है दोस्तों, इनको जब भी मिलेगा इक्विटी शेयर होल्डर से पहले मिलेगा, और इसीलिए दोस्तों इन्हें पूर्वाधिकार अंश कहा जाता है। दोस्तों इन अंशों को कंपनी में मताधिकार का अधिकार नहीं होता। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये असली स्वामी तो होती नहीं, असली स्वामी कौन होते हैं? समतांशधारी यानी इक्विटी शेयर होल्डर, तो उन्हें ही कंपनी के मामलों में मताधिकार प्राप्त होता है। दोस्तों प्रेफरेंस शेयर्स के हमारे पास कुछ टाइप्स हैं, आइए वो देखते हैं। दोस्तों ये छह प्रकार के हो सकते हैं, जैसे संचयी अधिमान अंश, गैर संचयी अधिमान अंश, सहभागी अंश, गैर सहभागी अधिमान अंश, शोध्य अधिमान अंश और गैर शोध्य अधिमान अंश। अब दोस्तों इनका क्या मतलब होता है वो देखते हैं। दोस्तों संचयी अधिमान अंश मतलब क्यूमुलेटिव प्रेफरेंस शेयर्स। दोस्तों एक संचयी अधिमान अंश ऐसा अंश होता है जिसे हर कंडीशन में लाभ मिलेगा ही मिलेगा, मतलब यदि किसी वर्ष कंपनी को लाभ ना हो तो दोस्तों इनका लाभांश कंपनी के बैलेंस शीट में दायित्व के रूप में दिखाया जाएगा। हाँ भाई ये दायित्व है जो आपने अब तक नहीं चुकाया है लेकिन आपको भविष्य में चुकाना है। दोस्तों भारत में अधिकतर अंश ऐसे ही संचयी प्रकार के होते हैं। अब यदि दोस्तों बात की जाए गैर संचयी अधिमान अंश, तो दोस्तों ये सीधे उसके उल्टे होते हैं, भाई उसे उन्हें हर कंडीशन में लाभ मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन दोस्तों इसके मामले में यदि कंपनी को किसी वर्ष लाभ ना हो तो इन्हें लाभांश नहीं मिलेगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं सहभागी अधिमान अंश यानी पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर। दोस्तों सहभागी अधिमान अंशों का मतलब होता है इसमें ऐसे शेयर होल्डर्स दोस्तों आते हैं जिन्हें दोस्तों मान लो किसी वर्ष कंपनी को बहुत सारा लाभ हुआ है, बहुत अधिक लाभ हुआ है, मतलब उसने प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड चुका दिया इक्विटी शेयर्स का भी डिविडेंड चुका दिया, लेकिन फिर भी अभी कुछ पैसा बचा है, तो दोस्तों उस मामले में यदि सहभागी अधिमान अंश है तो जो सुपर प्रॉफिट हो रहा है, तो जो ज़्यादा लाभ हो रहा है उसमें ये भाग पाने के अधिकारी होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं गैर सहभागी अधिमान अंश, मतलब नॉन पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर। दोस्तों ये सेम सहभागी अधिमान अंशों के उल्टे होते हैं, मतलब उनको यदि कंपनी को सुपर प्रॉफिट हो रहे हैं तो उसमें वो भाग पाने के अधिकारी होंगे सहभागी अधिमान अंश। लेकिन दोस्तों इस मामले में गैर सहभागी अधिमान अंशों के मामले में ऐसा नहीं है, उनको केवल एक सर्टेन रेट से यानी एक निश्चित दर पर लाभांश दिया जाएगा, चाहे कंपनी में सुपर प्रॉफिट हो या ना हो। अब दोस्तों बात करते हैं शोध्य अधिमान अंश, मतलब रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर। दोस्तों आपने रिडीम का नाम जरूर सुना होगा। कोई कंपनी हमें ऑफर देती है कि हाँ भाई आपके पास एक वाउचर हम दे रहे हैं और आप उसको रिडीम कर सकते हैं इसी डेट तक। उसी बात को दोस्तों यहाँ पर आप रिलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों शोध्य अधिमान अंश ऐसे अंश होते हैं कि जो कंपनी इस शर्त पर देती है, हाँ भाई इतने तारीख बाद, मतलब इतने साल बाद या कोई एक निश्चित अवधि बाद आपको आपके पूंजी का भुगतान कर दिया जाएगा। मतलब जिन अंशों का एक सर्टेन टाइम के बाद आप रिडीम कर दोगे वो शोध्य अधिमान अंश कहलाएंगे। दोस्तों इंडिया में कंपनियां इसी प्रकार के शेयर्स इश्यू करती है। इसके बाद दोस्तों हमारा लास्ट है गैर शोध्य यानी नॉन रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर। दोस्तों सेम उसके रिडीम के उल्टे ही हैं, मतलब रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ऐसे होते हैं जिनका एक सर्टेन टाइम बाद हमें भुगतान करना होता है, लेकिन दोस्तों नॉन रिडीम ऐसे होंगे जिनकी कोई डेट नहीं होती, मतलब ऐसे अंशों का कब शोधन करना है इस मामले में कोई भी व्यवस्था नहीं होती है। तो दोस्तों ये थे प्रेफरेंस शेयर्स के टाइप्स। तो दोस्तों आज हमने जाना कि अंशों के कौन-कौन से प्रकार हैं और उनका क्या मतलब होता है। अगले वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि इशू ऑफ शेयर्स कैसे किया जाता है, मतलब क्या प्रोसेस होती है और उसके लिए हमें कौन-कौन सी जनरल एंट्रीज करनी होती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको समझ में आया और पसंद आया हो। यदि वीडियो दोस्तों पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वरना डिसलाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।